मैं गालिब साहब की कुछ पंक्तियां शुरू करने वाली हूँ, तो अर्ज किया है। सो हे गाइस, आज के वीडियो का टाइटल शुरू करने वाली हूँ मैं, King and 7 Daughters. बादशाह की 7 बेटियां थीं, जिनमें से एक बेटी को सजा क्यों दी गई मुझे खुद भी नहीं पता है। ये वीडियो हम आप लोगों के साथ ही देखेंगे और पूरा का पूरा समझेंगे कि आखिरकार राजा साहब ने, मेरा मतलब बादशाह ने, अपनी एक बेटी को सजा क्यों दी, बाकी की 6 को क्यों नहीं सजा दी। ये तो खुदा ही जानता है। लेकिन उससे पहले जिसने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और वीडियो को लाइक नहीं किया है, वो ज़रूर हमारे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। और वीडियो को शुरू करने से पहले हमारी एक छोटी सी गुफ्तगू तो हो ही जाती है। दोस्तों, मैंने इस वीडियो को देख लिया था, आप लोगों को वीडियो दिखाने से पहले मैं कुछ पेश अर्ज करना चाहती हूँ, जिससे कि आप लोग को बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा कि हाँ जी तन्वी क्या कह रही थी। सो हे हाय, मैं तन्वी यादव फ्रॉम यूपी आपके सामने पेश करती हूँ कुछ अच्छे अच्छे वीडियो। सो गाइस, राम राम, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? प्लीज कमेंट सेक्शन में बताइएगा। बाकी के videos आपको मेरे कैसे लग रहे हैं वो भी कमेंट सेक्शन में बताइएगा। आज का वीडियो आपको कैसा लगेगा कमेंट में वो भी बता दीजिएगा। फिलहाल मैं <clears throat> एक बात और अपने भाइयों से कहूँगी, भाइयों जो कमेंट उर्दू में लिख देते हैं वो मुझे रत्ती भर समझ में नहीं आते। आप लोग अगर हिंदी नहीं लिख रहे हैं तो इंग्लिश में लिख दिया करिए, वो मुझे समझ में आ जाएंगे, जिससे कि मैं समझ पाऊंगी कि हमारे भाई लोग क्या ही लिख रहे हैं। तो <clears throat> मैं गालिब साहब की कुछ पंक्तियां शुरू करने वाली हूँ, तो अर्ज किया है। इस वीडियो के अकॉर्डिंग ही मैं कुछ लाइनें पेश करूंगी जिससे आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा। <clears throat> तो पेश करती हूँ। तेरी कामयाबी की तारीफ, जी हाँ, तेरी कामयाबी की तारीफ और तेरी कोशिश पर ताना होगा। जी हाँ, लोगों की कामयाबी में बहुत तारीफें मिलती हैं, लेकिन उनके पीछे का मंजर इंसान नहीं जानता है कि लात घूसे जूते चप्पल जाने क्या क्या पड़ता है, जाने कितनी गालियां पड़ती हैं। तो हमारे गालिब साहब लिख के गए हैं, तेरी कामयाबी पर तारीफ और तेरी कोशिश पर ताना होगा, और तेरे दुख में बहुत कम लोग, तेरे सुख में सारा जमाना होगा। वाह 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 वाह। क्योंकि मैं पर्दे के इस तरफ हूँ, आप लोग पर्दे के उस तरफ हैं, तो तालियां बजाने का क्रेडिट भी मैं ही ले लेती हूँ।
थीं।
एक दिन बादशाह बहुत खुश होता है और अपनी सातों बेटियों को बुलाकर पूछता है कि मैं तुमसे एक सवाल पूछूंगा और अगर जवाब अच्छा लगा तो तुम्हारा मन चाहा इनाम भी दूंगा।
ठीक है। अच्छा जी। अच्छा जी।
सब एक कतार में खड़ी हो जाओ और एक एक करके बताओ कि तुम किसका दिया खाती हो और किसका दिया पहनती हो।
ओए होए, डायमंड रिंग दूंगा मेरा मतलब। अच्छा जी।
सात में से छह बेटियों ने कहा कि अब्बा हुजूर, आपका दिया खाते हैं और आपका दिया पहनते हैं, आप ही की वजह से हमारी ये शान शौकत है।
पहनती हो, ठीक है। ठीक है। ठीक है।
ये सुनकर बादशाह बहुत खुश हुआ और सबको उसकी मनपसंद चीज दे दी।
हम यहाँ से यहाँ तक हैं। हाँ जी। हाँ हाँ।
जब सबसे छोटी बेटी की बारी आई तो उसने कहा कि मैं अल्लाह का दिया खाती हूँ और अपनी किस्मत का पहनती हूँ और ये मेरा नसीब है।
बहुत सही है। अच्छा जी।
बादशाह ये सुनते ही आग बगोला हो गया और कहने लगा कि ऐ कमबख्त, तूने मेरी नाशुक्री की है, तुझे इसकी सजा जरूर मिलेगी।
हाँ। ओ
शहजादी ने कहा, जो हुक्म अब्बा हुजूर।
ठीक है।
बादशाह ने सिपाहियों को हुक्म दिया कि जाओ इसे जंगल में छोड़ आओ, मैं भी देखूं कि ये मेरे बगैर कैसे अल्लाह का दिया खाती है और अपने नसीब का पहनती है।
हाँ। अच्छा जी। ठीक है, पहनती है।
शहजादी से तमाम जेवरात वापस ले लिए गए और खस्ता हाल कपड़ों में बगैर किसी साजो सामान के बादशाह के हुक्म के मुताबिक जंगल में तन्हा छोड़ दिया गया। लेकिन शहजादी बहुत मुतमईन थी और अल्लाह पर तवक्कल थी कि जो उसने रिज़्क और ऐशो इशरत मेरे नसीब में लिखी है वो मुझे जरूर मिलेगी।
ओहो। ठीक है।
सब सिपाही शहजादी को छोड़कर वापस चले गए।
वो तो हमें मिल के रही।
शहजादी जंगल को देखने लगी।
ठीक है।
चारों तरफ दरख्त ही दरख्त थे और दोपहर से शाम होने वाली थी कि शहजादी ने सोचा कि क्यों ना कुछ लकड़ियां जमा कर लूं ताकि रात को आग जलाऊं, फिर कोई जंगली जानवर पास नहीं आएगा और रात भी गुजर जाएगी।
हाँ।
शहजादी जंगल में लकड़ियां ढूंढने चल पड़ी।
बिल्कुल।
उसकी नजर एक झोंपड़ी पर पड़ी जहां बाहर एक बकरी बंधी हुई थी और अंदर से खांसी की आवाज आ रही थी।
अच्छा।
पहले तो शहजादी बहुत हैरान हुई कि इतनी वीरान जगह पर झोंपड़ी।
हाँ।
जब वो झोंपड़ी के अंदर दाखिल हुई तो क्या देखती है कि एक बूढ़ा ज़ईफ एक चारपाई पर लेटा है और खांसते खांसते पानी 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 पुकार रहा है।
अच्छा।
शहजादी इधर उधर देखती है तो कोने में एक पानी का घड़ा पड़ा हुआ होता है।
ओहो।
वो गिलास में पानी भरकर बूढ़े ज़ईफ को पिलाती है और झोंपड़ी की साफ सफाई करती है।
ठीक है। हम्म।
इतने में बूढ़ा ज़ईफ शहजादी से पूछता है कि बेटी तुम कौन हो और इतने बड़े जंगल में तुम अकेली क्या कर रही हो?
अच्छा।
तब शहजादी उसे पूरा माजरा बताती है कि वो यहाँ तक कैसे पहुंची।
क्या कर रही हो? हाँ।
बूढ़ा ज़ईफ उसे झोंपड़ी में ही रहने का बोलता है और कहता है कि मैं शहर में काम करता हूँ, सुबह शहर चला जाऊंगा और आठ दिन के बाद आऊंगा, तुम यहीं रहो और झोंपड़ी में खाने का सामान है और नदी पास ही है, तुम वहां से घड़ा भर लिया करना।
अच्छा। अच्छा। ठीक है।
सुबह को बूढ़ा ज़ईफ शहर चला जाता है और शहजादी यहाँ अकेली झोंपड़ी में सब सफाई करके बकरी का दूध निकालती है, आधा अपने लिए रख लेती है और आधा बाहर एक कोने में बर्तन में डालकर रख लेती है कि रात को कोई जानवर भूखा या प्यासा होगा तो पी लेगा और खुद अंदर आकर सो जाती है।
क्या?
सुबह सवेरे जब शहजादी उठती है तो क्या देखती है कि दूध का बर्तन खाली और पास एक लाल पड़ा है जो देखने में बहुत ही नायाब और कीमती मालूम होता है और पास ही सांप के निशान भी नजर आते हैं। तब शहजादी को याद आता है कि बचपन में उसने सुना था कि जब कोई नायाब सांप बहुत खुश होता है तो एक ऐसा लाल उगलता है कि जिसकी कीमत हीरे जवाहरात से भी महंगी होती है।
मणि। हाँ, नागमणि। ओ गॉड, बहुत बेशकीमती होती है।
शहजादी बहुत हैरान होती है और दिल में सोचती है कि शायद सांप भूखा था इसलिए वो दूध पीकर खुशी में लाल छोड़ गया।
हाँ।
फिर वो लाल उठाकर अपने पास रख लेती है और फिर अगली रात शहजादी बर्तन में दूध रख देती है और अगली सुबह जब देखती है तो फिर एक लाल होता है।
छोड़ गया। हाँ।
ऐसे ही करते करते सात दिन गुजर जाते हैं और शहजादी के पास सात लाल जमा हो जाते हैं और उस दिन बूढ़ा ज़ईफ भी आ जाता है।
हाँ। सात लाल हो जाते क्या? अरे वाह।
तब शहजादी उसे लाल दिखाती है और सारा वाकया बताती है और बूढ़े ज़ईफ को तीन लाल दे देती है और कहती है कि शहर जाकर ये लाल बेच दो और आते वक्त अपने साथ महल बनाने वाले मजदूर लेकर आना।
अच्छा। हाँ। अच्छा।
बाकी चार लाल शहजादी अपने गले में माला के तौर पर पहन लेती है और कुछ ही महीनों में जंगल में एक आलीशान महल तैयार हो जाता है जिसमें बूढ़ा ज़ईफ और शहजादी रहने लगते हैं।
अच्छा। ठीक है। महल बन के तैयार हो जाता है।
ऐसा खूबसूरत महल जिसमें हर आराइश, नौकर चाकर, दुनिया की तमाम नेमतें मौजूद होती हैं।
हाँ।
शहजादी जंगल में लकड़ी की फैक्ट्री लगा देती है जिसमें गरीब काम करते हैं और उनकी रोटी भी चलती रहती है।
बहुत सही है।
देखते ही देखते जंगल शहरनुमा बन जाता है और दूर दूर तक धूम मच जाती है कि शहजादी बहुत ही रहम दिल है।
और बहुत सही।
ये खबर ऐसे ही बादशाह तक पहुंचती है तो बादशाह के दिल में इश्तियाक होता है कि देखूं तो सही कौन से मुल्क की शहजादी है जिसकी इतनी तारीफ है।
तो कौन है आखिरकार?
बादशाह सिपाहियों के हाथ पैगाम भेजता है शहजादी से मिलने का।
हाँ।
यहाँ शहजादी के सिपाही जब शहजादी को बताते हैं तो शहजादी ये हुक्म देती है कि बादशाह सलामत एक ही शर्त पर हमसे मिल सकते हैं कि वो अपनी तमाम बेटियों के साथ आए।
अच्छा।
सिपाही जाकर बादशाह को पैगाम दे देते हैं।
अच्छा।
एक दिन बादशाह अपनी तमाम बेटियों के साथ शहजादी के महल जाता है।
<laughs>
शहजादी उन सबसे चेहरे पर नकाब पहनकर मिलती है और उनके लिए सात रंग के खाने पेश करती है और हर खाने के साथ उसी रंग का जोड़ा जेवरात पहनकर आती है।
अच्छा।
महल की शान शौकत, खूबसूरती और शहजादी का अंदाज बादशाह और बाकी तमाम शहजादियों को बहुत हैरान और मुतासिर करता है। आखिर में बादशाह शहजादी से कह ही देता है कि तुम मेरी बेटी की जगह पर हो और मैं भी तुम्हारे कहने पर अपनी तमाम बेटियों के साथ आया हूँ, फिर हमसे ये पर्दा किस लिए?
हाँ।
बहुत इसरार पर शहजादी कहती है कि ठीक है, मैं तैयार होकर आती हूँ।
हाँ।
सब शहजादियाँ आपस में सरगोशी करने लगती हैं कि इतनी तो तैयार है, इतने महंगे जेवरात पहने हुए हैं, अब और कितना तैयार होकर आएगी।
और कितना तैयार होके आएंगी।
इतने में क्या देखते हैं कि दूर से एक खस्ता हाल कपड़ों में कोई आ रहा है और गौर करने पर बादशाह को याद आता है कि ये तो ये अभी तक जिंदा है।
हाँ।
मैं तो सोचता था कि इसे जंगल के जानवर खा गए और जब मैंने अपने सिपाहियों को इसकी खबर लेने भेजा था तब उन्होंने ही बताया था कि वहाँ शहजादी का कोई नामो निशान नहीं है, तो ये कैसे मुमकिन है।
हम्म। हम्म। कोई नहीं है।
बादशाह खुशी से झूम उठता है और कहता है कि शहजादी को बुलाओ, मैं तुम्हें शहजादी से आज़ाद करवा के ले जाऊंगा, चाहे वो तुम्हारी कीमत में मेरी सारी बादशाहत मांग ले। ये सुनते ही शहजादी बोलती है, नहीं अब्बा हुजूर, मैं ही वही शहजादी हूँ। मैं ना कहती थी कि मैं अल्लाह का दिया खाती हूँ और अपने नसीब का पहनती हूँ, बस उसी अल्लाह ने मुझे कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया है कि आज मैं आपसे भी ज्यादा अमीर हूँ।
हम्म।
फिर शहजादी अपना तमाम हाल बयान करती है कि वो इस मकाम तक कैसे आई और दिखाती है अपने गले की माला जिसमें अभी भी चार लाल मौजूद होते हैं।
ओहो।
ये बात सुनते ही बाकी तमाम शहजादियां दिल में रश्क करने लगती हैं और सोचती हैं कि ऐ काश हमने भी तब यही कहा होता कि अल्लाह का दिया खाती हैं और अपने नसीब का पहनती हैं।
हाँ। <laughs>
दोस्तों, हमेशा अल्लाह ताला की ज़ात पर यकीन रखो, वो जिस हाल में भी रखे हमेशा शुक्र अदा करो, वो ज़ात तुम्हें कभी अकेला नहीं छोड़ेगी छोड़ेगी छोड़ेगी।
भाई। हाँ।
आप तमाम भाइयों और बहनों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आने वाली वीडियो तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।
तो दोस्तों आपको ये स्टोरी कैसी लगी? मुझे तो बहुत ज़्यादा अच्छी लगी थी, तभी मैंने सोचा कि मैं अपने चैनल पे इस स्टोरी को ज़रूर लेके आऊँगी, क्योंकि जो लोग, अ, कहते नहीं है कि हम उनका खा रहे हैं, हम उनका पहन रहे हैं, कोई किसी का ना खाता है ना किसी का पहनता है, ऊपर वाला ही देता है सब कुछ। सब अपने अपने हिस्से का, अपने अपने नसीब का लेके आते हैं और खाते हैं, क्योंकि हर किसी की हाथ की लकीरों में लिखा होता है कितना इनका है, कितना नसीब में, कितने पैसे वाले होंगे, कितने गरीब होंगे, तो सब कुछ उनकी किस्मत में लिखा होता है। ऊपर वाला पहले से ही क्रिएट कर देता है कि भाई आप राजा बनोगे या रंक बनोगे, वो सब आपके भाग्य में पहले से ही लिखा होता है।
तो ये था, ये स्टोरी थी। इसलिए कभी किसी को घमंड नहीं करना चाहिए, कभी नहीं कहना चाहिए कि तुम हमारे भरोसे पे जी रहे हो, किसी से नफरत ना करो, कभी किसी से जलो ना, कभी किसी की अमीरी देख के जलो ना और कभी किसी की गरीबी का मजाक मत बनाओ, क्योंकि बहुत से लोग ऐसे हैं जो लोगों की गरीबी का बहुत मजाक बनाते हैं।
कभी किसी।
जितना हो सके उतना हेल्प करने की कोशिश करो, मदद करने की कोशिश करो अपने से गिरे की, अपने से गरीब की। ई बहुत ही ज़्यादा आपको, अगर आप किसी गरीब की मदद करते हैं, अगर आप किसी गरीब की एक रुपए से भी मदद करते हैं ना, तो ऊपर वाला आपको दस रुपए ज़रूर देगा, कहीं ना कहीं से हेल्प ज़रूरी हो जाएगी। क्योंकि दुआ निकलती है ना, कहते नहीं है कि जो दिल से दुआ निकलती है तो वो डायरेक्ट पहुंचती है। ये है, क्योंकि कि कभी आप किसी की आत्मा को अगर रुला देते हैं तो इसलिए वो बहुत ज़्यादा दुखी होता है। तो इसलिए आत्मा को कभी नहीं रुलाना चाहिए, आत्मा को हमेशा सुख देना चाहिए, खुशी देना चाहिए, जिससे कि उसके दिल से दुआ निकले और आपकी दुआ कबूल हो जाए। कभी तो यार कबूल हो जाए। हम भी यही सोचते हैं कि भाई हमारी भी दुआ कबूल कर लो और हमारी भी कुछ सुन लो, है ना। तो बस इसी वीडियो का यही माध्यम था। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाइएगा और इससे कुछ सीखिएगा। अगर बाय the way सभी को पता होगा ये कहानी, बचपन में भी कहानियाँ सुनाई जाती हैं और मैंने भी आपको एक कहानी के तौर पे वीडियो डाल ही दिया है, लेकिन फिर भी आप लोग इस वीडियो को हो सके जितना हो सके उतना शेयर करने की कोशिश करिएगा। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, अपने परिवार का ध्यान रखिए, खुश रहिए, खुशियाँ बांटिए। अल्लाह हाफिज।